नमस्कार, आप देख रहे हैं dtv bharat। मैं हूं अभिषेक मिश्रा। पशुपति कुमार पारस ने नीतीश के कुनबे में सेंधमारी कर दी है, जेडीयू के कुनबे में सेंधमारी कर दी है। यह सवाल क्यों है? क्योंकि जेडीयू के एक नेता पारस गुट में शामिल हो गए हैं। हालांकि इनका पारस गुट में शामिल होना तय ही माना जा रहा था, फिर भी सेंधमारी शब्द का इस्तेमाल करने में मुझे कोई हिचक इसलिए नहीं है क्योंकि बहुत तामझाम के साथ, बहुत गाजे बाजे के साथ जेडीयू के इस नेता की एंट्री, माफ़ कीजिएगा, इस नेता की एंट्री जेडीयू में हुई थी। हम बात कर रहे हैं केशव सिंह की। केशव सिंह लोक जनशक्ति पार्टी के अहम नेताओं में से एक रहे, महत्वपूर्ण नेताओं में से एक रहे। चिराग पासवान से नाराज हुए, बागी हुए तो चिराग पासवान ने उन्हें पार्टी से बाहर का रास्ता दिखाया। केशव सिंह जेडीयू में शामिल हुए अपने सैकड़ों कार्यकर्ताओं के साथ, नेताओं के साथ, और उसके बाद जहां तक मेरी जानकारी है उन्होंने जेडीयू से इस्तीफा नहीं दिया है। बावजूद इसके आज उन्होंने फेसबुक पर यह जानकारी साझा की है, एक पत्र साझा किया है जिसमें यह जानकारी है कि केशव सिंह को पारस गुट यानी लोजपा का जो पारस गुट है उसका प्रदेश प्रधान महासचिव बनाया गया है। तो जाहिर तौर पर जेडीयू के लिए झटके की खबर ही कह सकते हैं। केशव सिंह जैसे महत्वपूर्ण नेता जेडीयू में शामिल हुए थे, उसके बाद उन्होंने जेडीयू से इस्तीफा नहीं दिया। हमारी जानकारी के मुताबिक उन्होंने इस्तीफा नहीं दिया है, बावजूद इसके वो पारस गुट के प्रदेश प्रधान महासचिव बना दिए गए हैं। तो अपने आप में ये बड़ा दिलचस्प है। प्रिंस राज ने उन्हें बड़ी जिम्मेवारी सौंपी है। आप जानते हैं प्रिंस राज पारस गुट के प्रदेश अध्यक्ष हैं और उन्होंने बड़ी जिम्मेवारी उन्हें सौंपी है, उनको प्रदेश प्रधान महासचिव बनाया है। संगठन में कई और बदलाव किए गए हैं। कल ही एक लिस्ट आई थी, पारस ने प्रिंस राज को प्रदेश अध्यक्ष बनाया था, दो दिन पहले ये लिस्ट आई थी, माफ़ कीजिएगा। और कई और राज्यों के प्रदेश अध्यक्ष नियुक्त किए थे। आज प्रदेश महासचिवों की भी नियुक्ति की गई है, जिसमें तपेश्वर पासवान, जावेद सिद्दीकी, नंद किशोर केसरी, रामाशीष सिंह, अजय सिंह, गगन झा, रामानंद यादव, प्रमोद सिंह, जितेंद्र कुशवाहा, जालिम पासवान, विजय सिंह, रंजीत कुमार को प्रदेश महासचिव बनाया गया है। और कामेश्वर सिंह, विष्णुदेव मंडला, दिग्विजय चौरसिया, चंद्रिका राम, प्रदीप पासवान, अरशद अली, नरेश पासवान, विजय पासवान, पुलिस राम, इनको प्रदेश सचिव की जिम्मेवारी सौंपी गई है। तो बड़ी खबर है बिहार के सियासी लिहाज से, बिहार के सियासी गलियारों से। हालांकि हम पहले ही कह रहे हैं कि तय माना जा रहा था पशुपति कुमार पारस के काफ़ी करीबी हैं और जेडीयू में लोक जनशक्ति पार्टी में या फिर चिराग पासवान के साथ जो खेल हुआ है, उस खेल की भविष्यवाणी पहले ही केशव सिंह ने कर दी थी और माना जाता है कि उनकी भूमिका भी रही है इस पूरे खेल में। तो पशुपति कुमार पारस के नज़दीकी होने का फ़ायदा उनको मिला है, इनाम मिला है इस खेल का शायद, और उनको बड़ी जिम्मेवारी सौंपी गई है। हालांकि ये लड़ाई अब भी चिराग पासवान और उनके चाचा पशुपति कुमार पारस के बीच चल रही है कि लोजपा आखिर किसकी है। अभी दो लोजपा है, चिराग गुट और पारस गुट। पारस गुट में प्रधान प्रधान महासचिव की जिम्मेवारी केशव सिंह को दे दी गई है। हालांकि ये दिलचस्प है, ये बात हम फिर कह रहे हैं कि जेडीयू ज्वाइन की थी उन्होंने, जेडीयू से इस्तीफा नहीं दिया है, इसकी जानकारी उन्होंने साझा नहीं की है और यह जानकारी हमारे पास भी नहीं है कि उन्होंने जेडीयू से इस्तीफा दे दिया है। तो इस रिपोर्ट में इतना ही, इस खबर में इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।